दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि जो real estate wholesaling का बिजनेस है ये ना ही एक एजेंट बिजनेस है और ना ही एक फिक्स एंड फ्लिप करने वाला बिजनेस है। ये कंप्लीटली एक नया आइडिया है जो इंडिया में उतना पॉपुलर नहीं है, पर विदेशों में ये बहुत ही ज्यादा पॉपुलर है। ये बेसिकली एक जरिया है कुछ फीस कलेक्ट करने का, अंडर वैल्यूएड प्रॉपर्टीज को ढूंढने का एंड then उसके सेलर से एक कॉन्ट्रैक्ट हासिल करने का, जिसमें लिखा होगा आप उसे उतना ही पेमेंट करोगे जो वो चाहता है। फॉर एग्जाम्पल, अगर उस प्रॉपर्टी का price, market price 50 lakh rupees है, अगर सब कुछ सही रहता है तो, पर वो सेलर मांग रहा है आपसे 40 लाख रुपीस, क्योंकि वहां पे आपको मेंटेनेंस का खर्चा करना पड़ेगा, नया पेंट डालना होगा, फर्नीचर्स को रिपेयर करना होगा, फ्लोर को ठीक करना होगा और भी बहुत सारा मेंटेनेंस में खर्चा आएगा, जहां अबाउट 2 लाख रुपीस खर्चा हो सकता है। तो वो सेलर आपसे कहता है कि आप मुझे 40 लाख दिलवा दो इस प्रॉपर्टी का, एंड then वो आपको कॉन्ट्रैक्ट साइन करके देता है, राइट टू सेल का कॉन्ट्रैक्ट। मतलब उसमें लिखा होगा कि आपके अलावा कोई भी उसे बेच नहीं पाएगा, वो सेलर भी बेच नहीं पाएगा जब तक आप उसे परमिशन नहीं देते। वो सेलर आपको एक ऐसा कॉन्ट्रैक्ट दे देता है एंड then आप उस कॉन्ट्रैक्ट को जाके किसी इन्वेस्टर को बेच देते हो। उसे कहते हो कि भाई साहब देखो कि यहां अच्छा अपॉर्चुनिटी है, आप इसे खरीद सकते हो, आप इसे खरीदो 43 लाख रुपीस में, या फिर रिपेयर करो 2 लाख रुपीस का एंड then इसे सेल कर दो 50 लाख रुपीस में, आपको 5 लाख का फायदा हो जाएगा। होलसेलर एज अ होलसेलर आपको वहां पे 3 लाख का प्रॉफिट हो रहा है। आप जस्ट कॉन्ट्रैक्ट को सेल कर रहे हो, ना कि प्रॉपर्टीज को। यही मेन डिफरेंस है एक एजेंट के बीच में और एक होलसेलर के बीच में। एक होलसेलर प्रॉपर्टी नहीं, कॉन्ट्रैक्ट को, राइट टू सेल को सेल करता है और एक एजेंट प्रॉपर्टी को सेल करता है। इसीलिए इस बिजनेस में आपको ज्यादा इन्वेस्ट नहीं करना पड़ता, आप जस्ट थोड़ा पैसा लगाओ प्रॉपर्टी को ढूंढने में, उसे एनालाइज करने में एंड कुछ डॉक्यूमेंट्स को कलेक्ट करने में, दैट्स इट। अगर आप फ्लिप करना चाहते हो तो आपको उसका डाउन पेमेंट करना होगा, पूरा पैसा देना होगा, जो wholesaling में अप्लाई नहीं होता। wholesaling में हाँ थोड़ा हेडेक होता है, आपको प्रॉपर्टी को ढूंढना पड़ता है, एनालाइज करना पड़ता है और देखना पड़ता है कि ये सच में एक अंडर वैल्यूएड प्रॉपर्टी है। अगर नहीं है दोस्त तो कोई भी इन्वेस्टर उसे नहीं खरीदेगा। वो क्यों खरीदेगा, उसका प्रॉफिट क्या होगा? इन्वेस्टर इसीलिए होलसेलर्स को कांटेक्ट करते हैं क्योंकि उनके पास टाइम नहीं होता प्रॉपर्टीज को ढूंढने के लिए। वो काम आप एज अ होलसेलर कर रहे हो, इसलिए आपको फायदा मिल रहा है 3 लाख रुपीस का, जो इन्वेस्टर आपको दे देंगे उस कॉन्ट्रैक्ट के मुताबिक। Now discuss करते हैं कि इसका Pros क्या है एंड Cons क्या है, मतलब क्या अच्छा है और क्या बुरा है। देखो, इस गेम में आपका प्रॉफिट बहुत ही कम समय के अंदर आपके पास आ जाता है, मे बी एक महीने के अंदर, जो बहुत ही अच्छा चीज है। आपको बहुत कम समय के अंदर प्रॉफिट मिल रहा है। ये चीज आपको ड्यू डिलिजेंस में मास्टर बना देगा, प्रॉपर्टीज को ढूंढने में मास्टर बना देगा, कम्युनिकेशन में, नेगोशिएशन में ये आपको खिलाड़ी बना देगा।
और ये चीज उनके लिए सूटेबल है जिनके पास पैसा बहुत बहुत ही ज्यादा कम है और क्रेडिट स्कोर उतना अच्छा नहीं है, मतलब सिबिल स्कोर उतना अच्छा नहीं है। वैसे मैं आपको बता दूं कि अगर आप लोन उठाना चाहते हो प्रॉपर्टी को परचेस करने के लिए तो CIBIL score on average bank मांगता है 750 प्लस, उसके नीचे होगा तो लोन आपको नहीं मिलेगा। इस खेल में, इस wholesaling के खेल में आपको ना ही अपने सिबिल स्कोर को सबमिट करना पड़ेगा और ना ही ह्यूज कैश की रिक्वायरमेंट है। आप जस्ट एक कॉन्ट्रैक्ट बना लो और उसके मुताबिक काम करना शुरू कर दो। पर इसमें कुछ कॉन्स भी है, इसका डाउन साइड भी है। इसमें इनकम अनप्रेडिक्टेबल हो सकता है, इनकम आ भी सकता है या फिर नहीं भी आ सकता है। अगर कोई इंसान, कोई बायर या फिर सेलर आपसे धोखाधड़ी करता है तो आपको कोर्ट का चक्कर काटना पड़ेगा, उसमें बहुत सारा पैसा आपका खर्च करना पड़ेगा, जिससे अल्टीमेटली आपका एक्सपेंस बढ़ेगा और इनकम डाउनवर्ड जाता रहेगा। तो इसमें इनकम अनप्रेडिक्टेबल है, आप प्रेडिक्ट नहीं कर सकते कि आपको कितना पैसा मिलेगा। वो डिपेंड करता है आपके नेगोशिएशन टेक्निक के ऊपर कि आप कैसे, किस टर्म के ऊपर उस बायर से वो कॉन्ट्रैक्ट साइन करवाते हो उसके ऊपर। इस wholesaling की गेम में buyers को ढूंढना सबसे मुश्किल काम होता है। इन्वेस्टर्स मिलता ही नहीं, लोग खरीदना नहीं चाहते ऐसे प्रॉपर्टीज को। कुछ ऐसे अच्छे अल्टीमेट इन्वेस्टर होते हैं जो ऐसे प्रॉपर्टीज की तलाश में रहते हैं। आपको उन लोगों को टारगेट करना होगा जो बहुत ही टफ होगा ढूंढने में। मैक्सिमम लोग ऐसे प्रॉपर्टीज को नेग्लेक्ट कर देंगे। वो चाहेंगे कि मुझे अच्छा प्रॉपर्टी मिले, मैं क्यों इसे खरीदूं, यहाँ पे मुझे रिहैब करना पड़ेगा, मेंटेनेंस करना पड़ेगा, जब मुझे एक्स्ट्रा पैसा लगाना पड़ेगा। तो मैक्सिमम प्रॉपर्टी buyers उसे इग्नोर कर देंगे, जो बहुत बड़ा चैलेंज बन जाता है आपके लिए एज अ होलसेलर। और उस प्रॉपर्टी को मेंटेन करने में भी आपको दिक्कत आ सकता है। अगर आप एक ऐसा प्रॉपर्टी खरीदते हो, आई मीन कॉन्ट्रैक्ट को साइन करते हो, जिस प्रॉपर्टी को खरीदने के लिए कोई भी बायर या फिर इन्वेस्टर रेडी नहीं है, दैट मीन्स उस टाइम पे आपको उस प्रॉपर्टी को मेंटेन करना होगा और पैसा भी इन्वेस्ट करना होगा उसे सही रखने के लिए, जो आपको सरदर्द दे सकता है इस पूरे प्रोसेस में। तो ये कौन से wholesaling बिजनेस का, पर इसमें प्रॉफिट अच्छा खासा मिल सकता है। मैंने कहा था आपको थ्री लाख रुपीस आपको अच्छा खासा प्रॉफिट मिल सकता है अगर आप इंटरेस्टेड हो तो। अब क्वेश्चन ये आता है कि क्या wholesaling का बिजनेस लीगल है इंडिया में? देखो, ऐसा कोई भी लॉ नहीं है जो कहता है कि ऐसा करना इलीगल है। बहुत लोग क्या करते हैं इंडिया में, वो सेलर से एक कॉन्ट्रैक्ट करवा लेते हैं, मतलब आपको मैं इस प्रॉपर्टी का थर्टी लाख रुपीस दूंगा, उसके ऊपर का जो भी कमाई होगा वो मेरा होगा। बहुत सारे एजेंट्स ऐसा करते हैं, आपने शायद सुना होगा।
बहुत सारे एजेंट ऐसा करते हैं और उन्हें फायदा भी मिलता है, जिसे इनडायरेक्टली लोग wholesaling का बिजनेस कहते हैं। इंडिया में ऐसा होता है जो एब्सोल्युटली लीगल है। बट दोस्तों आपको इसके लिए एक बिजनेस प्लान बनाना होगा, आपको अपने माइंडसेट को बिल्ड करना होगा और कुछ क्लोजिंग टेक्निक भी सीखना होगा wholesaling बिजनेस में सफलता पाने के लिए कैसे नेगोशिएट करना है। उसके लिए आप ये वीडियो देख लो, मैंने एक्सप्लेन किया है कि कैसे एग्जैक्टली नेगोशिएट करना है। नेगोशिएशन अच्छा होगा तो आपको ज्यादा प्रॉफिट मिलेगा, आपका हेडेक कम होगा। तो आप ये वीडियो जरूर देखना अगर आप जानना चाहते हो कि कैसे नेगोशिएट करना है, कैसे डील को क्लोज करना है। सो इन समरी दोस्तों, wholesaling मतलब प्रॉब्लम प्रॉपर्टीज को ढूंढना है जो प्रॉपर्टी अंडर मार्केट प्राइस में बिक रहा है और उस सेलर से एक कॉन्ट्रैक्ट हासिल करना है और किसी बायर को ढूंढना है और उसे वो कॉन्ट्रैक्ट बेच देना है। ये पूरा प्रोसेस होता है wholesaling का। बट दोस्तों याद रखना, ये मेनली काम करता है प्रॉब्लम प्रॉपर्टीज के ऊपर। आई मीन जिस प्रॉपर्टी के ऊपर रेनोवेट करना होगा, रिहैब करना होगा, मतलब पेंट करना होगा, वाटर सप्लाई को चेंज करना होगा, इलेक्ट्रिसिटी रिपेयर करना होगा, फ्लोर को ठीक करना होगा, टाइल्स को चेंज करना होगा या फिर फर्नीचर्स को रिपेयर करना होगा। ऐसे ही बहुत सारे प्रॉपर्टीज है मार्केट में, आप ढूंढ सकते हो। wholesaling का बिजनेस बहुत ही ज्यादा प्रॉफिटेबल है, वो भी कम इन्वेस्टमेंट के साथ। ये बहुत ही अच्छा प्रॉफिटेबल बिजनेस है। तो ये था पूरा खेल wholesaling का। आपको पता लग गया है कि कैसे डिफर करता है फिक्स एंड फ्लिप से, कैसे डिफर करता है एक एजेंट बिजनेस से, आप जान गए हो। वीडियो काम का लगा, इंफॉर्मेटिव लगा तो लाइक करना, शेयर करना एंड सब्सक्राइब करना दोस्तों। मिलते हैं अगले वीडियो में। Take care and be safe. Thank you.